हेलो दोस्तों, HINDI MIRROR में मैं SUNITI आपका फिर से स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सभी कुशल मंगल होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है, मैंने आपके लिए UTET, CTET और की सामान्य हिंदी की आपकी एक श्रृंखला चलाई हुई है। इसमें आपकी तीन वीडियो डल चुकी हैं। आज आपकी ये चौथी वीडियो है। पहली वीडियो में हमने आपको संज्ञा दी थी, फिर उसके बाद प्रोनाउन, उसके बाद हमने एडजेक्टिव की आपके लिए वीडियो बनाई थी और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं क्रिया, काल और वाच्य। इन तीनों ही टॉपिक से इसमें मैंने आपके एमसीक्यू लिए हैं और ये 20 एमसीक्यू हैं आपके और सारे ही एमसीक्यू जो 20 के 20 क्वेश्चन हैं आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। इसको अगर आप समझ लेंगे तो इन 20 के अलग भी अगर क्वेश्चंस आते हैं तो आप उनको अच्छे प्रकार से कर पाएंगे। तो थोड़ा आप टॉपिक को पहले समझ लीजिए, क्या है टॉपिक। टॉपिक है आपका क्रिया। क्रिया के दो भेद होते हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। जो बच्चे पहले भी ये एग्ज़ाम दे चुके हैं उन्हें पता है कि सकर्मक क्रिया और कर्मक क्रिया से क्वेश्चंस आते ही हैं और काल से संबंध भी आते हैं और वाच्य से संबंधित भी आते हैं आपके क्वेश्चन। तो पहले क्या होती है सकर्मक क्रिया? सकर्मक क्रिया होती है जिसमें व्यापार का फल सिर्फ कर्ता से निकलकर किसी दूसरी वस्तु पर पड़ जाता है, तो वहाँ पर क्या हो जाती है, सकर्मक क्रिया हो जाती है। व्यापार का फल मतलब जो कार्य हो रहा है वहाँ पर वो किसी वस्तु के द्वारा होता है, तो वहाँ पर क्या होती है, सकर्मक क्रिया होती है। और अकर्मक क्या होता है? अकर्मक में जहाँ पर व्यापार का फल यानी कि जो कार्य हो रहा है वह कर्ता के द्वारा यानी कि कर्ता पर ही उसका फल पड़ता है, वहाँ पर अकर्मक क्रिया होती है। अब इसका थोड़ा उदाहरण से आप समझ लीजिए। उदाहरण के उदाहरण है कि छात्र जो है पुस्तक पर पुस्तक पढ़ता है, तो वहाँ पर पुस्तक तो पढ़ी जा रही है छात्र के द्वारा, परंतु पुस्तक पढ़ी जा रही है तो क्या होगा, यहाँ पर सकर्मक क्रिया होगी। लेकिन अगर यहाँ पर होता छात्र पढ़ता है तो यहाँ पर क्या हो जाती है, अकर्मक क्रिया होती है। दूसरा सेंटेंस देख लीजिए, मैं रोता हूँ, तो यहाँ पर क्या हो जाएगी, अकर्मक क्रिया। लेकिन अगर आप कहेंगे मैं आँखों से रोता हूँ, तो आंसुओं से रोता हूँ, तो वहाँ पर फल किस पर पड़ रहा है, आंसुओं पर या फिर आंखों पर पड़ रहा है, तो वहाँ पर सकर्मक क्रिया। ठीक है, जब सेंटेंस करेंगे तो थोड़ा और आपको क्लियर हो जाएगा। काल अधिकतर सभी बच्चों को पता है कि भूतकाल, भविष्यकाल, वर्तमान काल ये होते हैं, लेकिन भूतकाल के भेद होते हैं छः: सामान्य भूत, आसन्न भूत, पूर्ण भूत, अपूर्ण भूत, संदिग्ध भूत, हेतु हेतु मत भूत, ये भूतकाल के आपके भेद होते हैं। वर्तमान काल में आपके सामान्य, तात्कालिक, पूर्ण वर्तमान, संदिग्ध ये होते हैं। ठीक है, अब आते हैं वाच्य पर। वाच्य क्या होता है? वाच्य के तीन भेद होते हैं, लेकिन पहले वाच्य समझ लीजिए क्या होता है। वाच्य में क्या होता है, कर्ता, कर्म या भाव में से किस किसकी प्रधानता है उससे आपको पता चलता है कि कर्ता कर्ता उसमें मेन है या फिर उसमें कर्म मेन है या फिर भाव मेन है, उसमें हमें पता चलता है। अब इसका थोड़ा उदाहरण देख लीजिए, राम ने रोटी खाई, तो यहाँ पता चल रहा है कि राम ने रोटी खाई, तो इसमें क्या होगा, कर्तृवाच्य होगा। कर्मवाच्य लेख लिखा गया, क्या लिखा गया? लेख। तो हुआ कर्म, लेख का कर्म हुआ तो वहाँ पर कर्मवाच्य। भाववाच्य मुझसे खाया नहीं जाता, यहाँ पर भाव आ रहा है कि मुझसे खाना नहीं खाया जाता। तो ये आपके तीन टॉपिक हैं आज। मुझे उम्मीद है जो मैंने थोड़ा बहुत शॉर्ट्स वे में आपको ये चीज़ समझाई है तो ये सबकी समझ में आ गई होगी। और अगर नहीं आई है, अगर आप इसको थोड़ा विस्तार से चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, कमेंट बॉक्स में अपना नोट्स डाल सकते हैं कि हमें थोड़ा और विस्तार से इस टॉपिक को समझाइए, तो मैं इसकी वीडियो आपके लिए बना दूंगी। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आज जो है इस पे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और जो पुराने हैं और नए जो जुड़ रहे हैं, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है, मेरा बताया हुआ आपकी पसंद में आता है तो ये औरों की भी समझ में आए तो उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। मोहन फल खाता है, मैं खाता किस प्रकार की क्रिया है? अब देखिए आपको अगर समझ में आया ही होगा, मैंने जितना आपको समझाया तो आप एकदम से इसका आंसर लगा सकते हैं। अकर्मक, सकर्मक, द्विकर्मक या फिर संयुक्त क्रिया। बताइए दोस्तों इसका उत्तर क्या होगा? मोहन फल खाता है, तो मैंने अभी आपको बताया था कि मोहन खाता है तो क्या बनेगी? अकर्मक क्रिया। लेकिन यहाँ पर क्या कहा रहा है वो फल, तो किस पर इसके जो है आ, जो व्यापार का फल है किस पर पड़ रहा है? फल पर। तो आंसर क्या होगा? यहाँ पर फल पर पड़ रहा है तो क्या होगी? सकर्मक क्रिया होगी। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। राधा रोती है में रोती किस प्रकार की क्रिया है? अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया, सहायक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया। तो बताइए दोस्तों, तो यहाँ भी आप बिल्कुल समझ गए होंगे जो मैंने अभी समझाया था उसमें मैंने भी बताया था कि मैंने भी रोने का ही आपका सेंटेंस लिया था, तो आप बिल्कुल सही हैं। तो इसका ए आंसर है अकर्मक क्रिया। अगर राधा आंखों से रो, ये मैंने अभी आपको सेंटेंस मैंने ये वाला ही समझाया था, लेकिन मैंने राम जाने अजय को लिया था वहाँ पर। चलिए अगला प्रश्न है, वह भोजन करके सो गया। इस वाक्य में भोजन करके किस प्रकार की क्रिया है? सहायक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया, संयुक्त क्रिया, फिर नामबोधक क्रिया। तो वह भोजन करके सो गया है, इस वाक्य में भोजन करके, भोजन करके। दोस्तों ये थोड़ा मैं आपको बता दूं, ये तो मैंने आपको बताया है कि सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया, सहायक क्रिया जो आपकी सहायता के लिए हो, पूर्वकालिक क्रिया होती है जो काम आप पहले कर चुके हैं और उसके बाद दूसरा काम हो रहा है तो पूर्वकालिक क्रिया होती है। संयुक्त क्रिया जहाँ पर दो एक साथ क्रिया होती है। नाम बोधक जिसमें आपका नाम दिया जाए, ठीक है। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि पूर्वकालिक क्रिया, वह भोजन करके सो गया, तो आप इसे बताइए कौन सा होगा? तो इसमें आपका उत्तर होगा बी, पूर्वकालिक क्रिया। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्रिया के मूल रूप को कहते हैं धातु, संज्ञा, अव्यय या फिर क्रिया विशेषण। तो बताइए दोस्तों क्या कहते हैं? तो जो क्रिया का मूल रूप होता है उसे हम धातु कहते हैं। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। वह पढ़ रहा है में कौन सा काल है?
मैंने आपसे कहा था शुरू में कि इसमें मैंने तीन टॉपिक आपके लिए हैं, काल, वाच्य और साथ में क्रिया का, ठीक है। सामान्य वर्तमान, तात्कालिक वर्तमान, सामान्य भूत, संदिग्ध वर्तमान। तो इसमें आपको बताना है कि वह पढ़ रहा है। ये टॉपिक जो आपके हैं, मुझे लगता है जो बच्चे एग्ज़ाम अभी तक देते आ रहे हैं तो उन्होंने ये टॉपिक्स are पढ़े हुए होंगे, थोड़ा डीपली भी उन्होंने पढ़े होंगे, तो उनको थोड़ा नॉलेज भी होगी इन टॉपिक्स के बारे में, तो वो आसानी से इनके जो है उत्तर लगा लेंगे। वह पढ़ रहा है, बताइए इसका उत्तर कौन सा है? तो इसका है तात्कालिक वर्तमान, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। संभव है पानी पड़े में कौन सा काल है? संभव है, देखिए सेंटेंस को ध्यान से, संभव है पानी पड़े, भूतकाल, सामान्य भविष्यकाल, संभाव्य भविष्यकाल, हेतु हेतु पद भविष्यकाल। अगर आपने ध्यान से इसको देखा है, पढ़ा है, तो आप इसको आराम से बता सकते हैं। संभव है, नाम से ही पता चल रहा है कि संभावना, भविष्य काल, ठीक है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। राधा गई है मैं काल बताइए, वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्य काल या फिर इनमें से कोई नहीं। राधा गई है तो क्या होगा? मतलब वो चली गई है, राधा चली गई है। आप इसको दूसरे तरीके से इसको बोल कर देख सकते हैं, तो क्या होगा? भूतकाल, राधा गई है, चली गई है। सीता गई थी, क्या होगा? सामान्य भूत, आसन भूत, पूर्ण भूत या फिर संदिग्ध भूत। बताइए दोस्तों, तो इसका आपका क्या होगा? सीता गई थी, तो इसमें होगा आपका पूर्ण भूत, वह पूरा हो चुकी है। सीता गई है वहाँ पता नहीं चल रहा है, लेकिन यहाँ पर पूरी तरह से पता है कि सीता गई थी, वो श्योर है कि चली गई थी वो, ठीक है। अब आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। वे खाना खा रहे हैं में काल बताना है, पूर्ण वर्तमान काल, सामान्य वर्तमान काल, तात्कालिक वर्तमान काल या फिर संभाव वर्तमान। ठीक है, बताइए इसमें कौन सा है ये काल? तो नौवे का आपका आंसर होगा सी, तात्कालिक वर्तमान। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। शायद वे आ रहे होंगे में क्रिया किस काल की है? इस तरह के सेंटेंस में बच्चों आपको सोचने की ज़रूरत नहीं होती है, शायद, संभव, तो यहाँ पर आप बिल्कुल आराम से ये चीज़ कर सकते हो। तो आप में अब जो है आप दो में कंफ्यूज हो रहे हैं कि संभव होगा या फिर संदिग्ध होगा, ये तो होंगे ही नहीं, ठीक है। तो शायद वे आ रहे होंगे, तो इसमें आप थोड़ा कंफ्यूज मत हो, क्योंकि शायद क्या होता है कि ये हो भी सकता है या नहीं भी हो सकता, तो क्या होगा? संदिग्ध वर्तमान होगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। छात्रवृत्ति मिले तो मोहन पढ़े में कौन सा काल है? हेतु हेतु मद भविष्यत है, संभाव्य वर्तमान, सामान्य भविष्यत है, हेतु हेतु मद भूतकाल। बताइए कौन सा काल है इसमें? आप बताइए। छात्रवृत्ति मिले तो मोहन पढ़े, तो इसमें आपका उत्तर होगा ग्यारहवें का ए, हेतु हेतु मद भविष्यते। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। मैं खाना खा चुका हूँ, इस वाक्य में काल का कौन सा भेद है? पूर्ण वर्तमान काल, सामान्य भूत, अपूर्णभूत, तात्कालीन वर्तमान काल। चुका हूँ तो वर्तमान तो हो ही नहीं सकता, बारहवें का आपका ही ठीक है, ये तो हो ही गए नहीं। खा चुका हूँ अब तो वो तो पूरी तरह खा चुका है, ये भी नहीं होगा, ठीक है। तो अब इन दोनों में देखिए कौन सा हो सकता है, तो बारहवें का आपका ए होगा, पूर्ण वर्तमान काल, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। किस वाक्य की क्रिया वर्तमान काल में है? उसने फल खा लिए थे, मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ, आज वह आएगा, कल वे आने वाले थे। किस वाक्य की क्रिया वर्तमान काल में हो रही है? बताइए। उसने फल खा लिए थे तो नहीं है, मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ हो सकता है, आज वह आएगा हो सकता है, कल वे आने वाले थे नहीं हो सकता। तो बताइए कौन सा होगा इसमें? तो दो तो हमने एलिमिनेट कर दिए पहली, अब इन दो में कौन सा है ये हमें देखना है। तो तेरहवें का आपका उत्तर होगा बी, मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। किस वाक्य की क्रिया कृतवाच्य में है? अभी आपको बताया था मैंने, कृत क्या होता है, आपका जो है कर्म क्या होता है, भाव क्या होता है। तो बताइए कृतवाच्य यानी कि कर्ता इसमें मेन होगा। मुझसे चला नहीं जाता, गीत गाया गया, मोहन ने दूध पिया, राधा से दूध पिया नहीं जाता। तो बताइए आप कि इसमें कृतवाच्य क्या है। अब इसमें थोड़ा आप कंफ्यूज हो सकते हो। तो मोहन ने दूध पिया, राधा से दूध पिया नहीं जाता, तो ये तो होंगे ही नहीं, खैर ठीक है। तो मोहन ने दूध पिया, राधा से दूध, अब यहाँ पर क्या है, ये जो है नहीं जहाँ पर आएगा वहाँ पर क्या बन जाएगा, भाव, ठीक है। यहाँ पर दूध पिया तो क्या बन गया ये कृतवाच्य। यहाँ पर मेन क्या है, मोहन है, तो यहाँ पर कृतवाच्य है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। सीमा आम खाती है, प्रयोग की दृष्टि से इस वाक्य की, इस वाक्य में क्रिया है सीमा आम खाती है, इस वाक्य में कौन सी क्रिया होगी बताइए दोस्तों, कौन सी क्रिया है सीमा आम खाती है, सॉरी सीता आम खाती है। कर्तरी प्रयोग, भावे प्रयोग, कर्मणि प्रयोग या फिर इनमें से कोई नहीं। सीता आम खाती है, प्रयोग की दृष्टि से बताइए, सोचिए क्या होगा इसमें आंसर। हमारे बताने से पहले आप खुद से इसका लगाइए। तो इसमें आपका उत्तर होगा पंद्रह का ए, कर्तरी प्रयोग। अब देखिए वहाँ पर क्या था, कृत, ठीक है, वहाँ पर क्या था, सॉरी, वहाँ पर था आपका कृत्र, ठीक है। तो यहाँ पर ये कृत्रि कर दिया, बाकी और कुछ नहीं है। तो यहाँ पर सीता जो है करता है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। टहलना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। मैं टहलना मतलब टहलना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है, मैं टहलना है। सेंटेंस को समझिए पहले ठीक से। टहलना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है, तो इसमें जो सेंटेंस में जो मैं है वो टहलना क्या है? में जो टहलना शब्द है वह क्या है? नाम धातु, क्रियार्थक संज्ञा, कृत्रिम प्रयोग या फिर भाववाच्य। तो बताइए दोस्तों क्या होगा इसका? टहलना क्या है? साफ स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है, तो इसमें टहलना शब्द के बारे में आपको बताना है। ये क्या है? नाम धातु है, कृत्रिम प्रयोग है, भाववाच्य है या फिर क्रियार्थक संज्ञा है। तो आपका इसका उत्तर होगा, मुझे लगता है सभी दोस्तों का सही गया होगा, सभी स्टूडेंट का ये सही गया होगा, क्रियार्थक संज्ञा। सीता जा रही होगी में कौन सा काल है? ये बिल्कुल आपको एकदम समझ में आ गया होगा सेंटेंस बोलते ही, सीता जा रही होगी। संदिग्ध वर्तमान, वर्तमान संदिग्ध भूत, संभाव्य भविष्य है, सामान्य वर्तमान। तो बताइए इसमें क्या होगा? सेवनटीन है आपका ये, तो इसमें होगा संदिग्ध जा रही होगी, श्योर नहीं है वो, संदिग्ध है उसको कि हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। अगला सेंटेंस है कि इस वाक्य की क्रियाकर्ता के अनुसार ठीक नहीं है, राम आता है। यहाँ पर क्या है? किस वाक्य की क्रिया, सेंटेंस को बहुत ध्यान से पढ़ा करो। जब आप सामान्य हिंदी के प्रश्न करते हो तो पहले आप ऑप्शन मत पढ़ें, पहले सेंटेंस को अच्छे से समझें, चाहे वो संज्ञा का हो, चाहे वो सर्वनाम का हो, चाहे विशेषण से संबंधित हो, चाहे क्रिया से, चाहे वाच्य से, चाहे काल से, कोई भी सेंटेंस हो, सामान्य हिंदी के सेंटेंस को पहले अच्छे से समझो, उसके बाद ऑप्शंस पे जाइए आप। तो पहले है किस वाक्य की क्रियाकर्ता के अनुसार ठीक नहीं है। यहाँ पर क्या करना है, हमने क्रिया के बारे में जानना है। राम आता है, सीता जाती है, हाथी सोती है, घोड़ा दौड़ता है। तो हमें सिर्फ एक सेंटेंस देखना है कि कर्ता के अनुसार। तो राम आता है सही है, सीता जाती है सही है, हाथी सोती है, हाथी सोती है, यहाँ पर क्या बन गया ये स्त्रीलिंग। तो क्या होगा, हाथी सोता है। तो यहाँ पर कर्ता के अनुसार ये सही नहीं है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगर आप इस तरह से समझ के प्रश्नों को करोगे ना बच्चों तो बहुत अच्छे से जाएंगे, क्योंकि सेंटेंस हम पढ़ते नहीं, हम सीधा ऑप्शन पे पहुंच जाते हैं। तो पहले सेंटेंस को पढ़ो, अच्छे से उसको समझो, उसके बाद ऑप्शंस पे जाइए, ठीक है। हाँ, कहीं कहीं पहले हमें ऑप्शंस देखने होते हैं, सेंटेंस, सेंटेंस बाद में इतना सेंटेंस पे एक निगाह हमारी पहले ऑप्शन पे जा, जाना पड़ता है, लेकिन कहीं कहीं पहले सेंटेंस को आपको देखना होगा। रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हैं? दो, तीन, चार, छः। तो बताइए रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हैं? तो उन्नीसवें का आपका उत्तर है दो, ठीक है।
चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। मुख्य क्रिया के साथ प्रयुक्त होकर अर्थ को स्पष्ट एवं पूर्ण करने में सहायता पहुंचाने वाली क्रिया को कहते हैं। जो मुख्य क्रिया के साथ प्रयुक्त होकर, मैंने शुरू में ही आपको समझाया था क्रिया कितनी होती हैं, तो आप बताइए इसका उत्तर क्या होगा। तो इसका उत्तर होगा आपका सहायक क्रिया। तो इस प्रकार से आपके ये 20 क्वेश्चंस हो गए और आपको पता भी नहीं चला। अगर आपको वीडियो पसंद आई है और ये सारे प्रश्न जो मैंने आपके लिए हैं UTET CTET सामान्य हिंदी से, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिए और जो है अपने अपने साथियों को साथ में जोड़िए, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी श्रृंखला चल रही है। जो भी UTET CTET की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो उनको भी पता चलेगा कि जो है वहाँ पर इस वाले चैनल पर बहुत अच्छे से समझाया जा रहा है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक एंड शेयर कीजिए। और अगर आपके, मैंने कहा है कि जो टॉपिक्स हैं उनके बारे में भी अगर आपको और अधिक जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं।